हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टू मैं यूटीव चैनल आजम एप्लिकेशन ओफ लप्रेस्ट टांसरमेशन एक्सराइज 6A का कोश्चन ट्वैलम कर रहे हैं इसको कैसे लिख सकते हैं इस पे हमने लप्लिस का फॉर्मूला कैसे लगेगा S की पावर 4 कैपिटल Y माइनस S क्यूब S की एर S S की पावर 0 और माइनस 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 Y 0 Y dash 0 Y double dash 0 Y triple dash 0 और इस पे क्या लग जागा कैपिटल Y equal to 0 यहां पे हमने वैल्लिस को put कर दिया क्या है हमारी वैल्लिस 0 0 0 और Y 0 की वैल्लिस क्या है 1 तो क्या बच गया है S की पावर 4 माइनस A की पावर 4 Y is equal to S की पावर 3 विकोज यहां पे हमारी यह वली टर्म यह यह एंड लास्ट वली टर्म बचेगी बिकोज Y 0 is 1 तो यह नेगटिव है तो राइट अंड चाहिड S क्यू बन जेगा Now A स्केर माइनस B स्केर का फोर्मुला A स्केर माइनस B स्केर A स्केर प्लस B स्केर और यह वली टर्म as it is उसके बाद हम क्या करेंगी S स्केर माइनस A स्केर को इककोल टू 0 ले जेंगे तो S स्केर की वैल्यू क्या आजगी A स्केर इस फेक्टर को छोड़कर बागी जगा हम पुट कर देंगे A स्केर प्लस A स्केर 2 A स्केर यहां पे क्या जगा A स्केर similarly यहां पे माइनस A स्केर वैल्यू आजगी माइनस A स्केर माइनस A स्केर माइनस 2 A स्केर माइनस A स्केर और यह वला फेक्टर as it is Now इसमें से हम क्या कॉमन निकाल देंगे A स्केर and 2 A स्केर कॉमन निकाल देंगे 1 अपॉन S स्केर माइनस A स्केर प्लस 1 अपॉन S के प्लस A स्क्यर जो यह वली S है उसको अंदर लेजेंगे 1 अपॉन 2 S अपॉन S के मैनस A स्क्यर प्लस S अपॉन S के प्लस A स्क्यर टेकिंग इन्वर्स लेपलेस ओन बौस सै then L इन्वर्स S अपॉन S के मैनस A स्क्यर is cos hyperbolic 80 और इसका क्या होता है cos 80 यह हमें find out करना था I hope you like my video, please like subscribe my channel, thank you